Hello student, welcome to success coaching centre biology classes online. हम लोग पढ़ रहे हैं कक्षा बारह में आनुवंशिकी जेनेटिक्स का चैप्टर, ठीक है, जिसमें हम लोगों ने कई सारे लेक्चर कंप्लीट कर लिया है आनुवंशिकी के। आज हम लोग उस लेक्चर में आगे बढ़ेंगे, ठीक है। आज हम लोग बात करेंगे टाइप ऑफ crossing over, ठीक है, टाइप ऑफ crossing over या फिर ये कह सकते हैं कि जो जीन विनिमय है उसके क्या प्रकार हैं, ठीक है। तो type of type of crossing over, ठीक है, टाइप ऑफ crossing over, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखिएगा, हम सब जानते हैं कि जो Crossing over है वो अर्धसूत्री विभाजन में होता है, मियोसिस फर्स्ट में होता है, पैकिटीन फेज में होता है, ठीक है। तो इस तरीके से जो Crossing over है वो फाइनली तीन टाइप का होता है। नंबर वन है सिंगल Crossing over, ठीक है, नंबर वन है single crossing over, single crossing over, ठीक है। फिर उसके बाद नंबर टू है डबल Crossing over और तीसरा है तीसरा है मल्टीपल Crossing over, ठीक है, तीसरा है multiple multiple crossing over, multiple crossing over, ठीक है। अब इसका मतलब क्या है, सिंपल सी बात, एकदम सिंपल है, ठीक है, कोई कंफ्यूजिंग नहीं है। Crossing over पूरा हम लोग समझ चुके हैं, ठीक है, Crossing over पूरा हम लोग समझ चुके हैं। हमने क्या समझा था, हमने कहा था Crossing over हम तब कहते हैं जब दो गुणसूत्र, जब दो समजात गुणसूत्रों के अर्ध गुणसूत्र एक दूसरे को क्रॉस करते हैं और एक गुणसूत्र का कुछ भाग कट करके दूसरे गुणसूत्र के सिरे पर और दूसरे गुणसूत्र का सिरा कट करके पहले गुणसूत्र के सिरे पर जुड़ जाता है, तो उसे हम लोग Crossing over कहते हैं। अब सिंगल का मतलब होता है एक, ठीक है, एकल जीन विनिमय। एकल जीन विनिमय का मतलब यहाँ पे ये है, यहाँ पे ये है कि जब, जब मान लीजिए कि ये इस तरीके से एक गुणसूत्र था, ठीक है, जिसके दो अर्ध गुणसूत्र फैले हुए हैं, ठीक है, दूसरा गुणसूत्र ये है होमोलॉगस क्रोमोसोम और उसका एक अर्ध गुणसूत्र इधर है, एक इधर है, एक इधर है, एक इधर है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या देख रहे हैं हम लोग, हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि जो अर्ध गुणसूत्र हैं उनमें से देखिए एक स्थान पे क्रॉस बन रहा है, ठीक है। दो समजात गुणसूत्रों के बीच जब एक, एक स्थान पर, ठीक है, दो समजात गुणसूत्रों के अर्ध गुणसूत्रों के बीच जब एक स्थान पे Crossing over होता है या फिर एक चाइजमेटा बनता है, ठीक है, या फिर एक चाइजमेटा बनता है, तब हम उसे बोलते हैं सिंगल Crossing over, ठीक है। अब इसी तरीके से यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे क्या देखेंगे कि मान लीजिए एक ये रहा क्रोमोसोम, एक ये रहा क्रोमोसोम, इसका जो अर्धगुणसूत्र है वो ये है, इसके ये है, इसका भी ये रहा, इसका भी ये रहा, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि यहाँ पे इसने इस जगह पे क्रॉस किया, ठीक है, यहाँ पे इसने इस जगह पे क्रॉस किया और इसके जाने के बाद आगे चल करके फिर इसने दोबारा क्रॉस कर लिया, ठीक है, फिर इसने दोबारा क्रॉस कर लिया, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि एक चाइजमेटा यहाँ बन रहा है, एक चाइजमेटा यहाँ बन रहा है, ठीक है, या फिर एक चाइजमा यहाँ बन रहा है, एक चाइजमा यहाँ पे बन रहा है, तो दो जगह पे क्रॉस हो रहा है, दो जगह पे क्रॉस हो रहा है, तब हम इसे क्या बोलते हैं, डबल Crossing over. तब हम इसे क्या बोलते हैं, डबल Crossing over, या फिर या फिर हिंदी में अगर बोले तो द्विजीन विनिमय बोलेंगे। इसे हम लोग क्या बोलेंगे, द्विजीन विनिमय बोलेंगे। और मल्टीपल Crossing over का मतलब क्या है, मल्टीपल Crossing over का मतलब भाई सिंपल सा है, मल्टीपल का मतलब होता है कई सारे, ठीक है। तो कई सारे का मतलब ये है कि इस तरीके से जाएगा, इस तरीके से यहाँ पे क्रॉस करेगा, यहाँ पे क्रॉस होगा, यहाँ पे क्रॉस हो जाएगा, यहाँ पे क्रॉस हुआ, यहाँ पे क्रॉस हुआ, यहाँ पे क्रॉस हुआ, ठीक है। और उसके बाद नीचे वाले क्रोमोसोम की भी भुजाएं एक दूसरे को क्रॉस कर रही हैं, ठीक है। तो इस तरीके से क्या देख रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि दो से अधिक Crossing over हो रहा है, दो समजात एक सम, दो समजात गुणसूत्रों के बीच दो से अधिक स्थानों पर Crossing over हो रहा है, चाइजमेटा बन रहा है, तब हम इसे क्या बोलते हैं, मल्टीपल Crossing over. एक बार फिर से फटाफट देख लीजिए, मैंने कहा Type of crossing over देख रहे हैं, Type of crossing over, ठीक है। तो तीन प्रकार का होता है, तीन प्रकार का होता है क्या Crossing over अर्धसूत्री विभाजन में, नंबर वन एकल जीन विनिमय, नंबर दो द्विजीन विनिमय और नंबर तीन बहुजीन विनिमय, ठीक है। सिंगल Crossing over में क्या होता है कि समजात गुणसूत्रों के बीच, समजात गुणसूत्रों के बीच अर्ध गुणसूत्रों के बीच में केवल एक स्थान पे चाइजमेटा बनता है और गुणसूत्र टूटते और जुड़ते हैं तो बोलते हैं हम लोग सिंगल Crossing over. जब समजात गुणसूत्रों के बीच दो स्थानों पर गुणसूत्र टूटते और जुड़ते हैं तो उसे हम लोग बोलते हैं द्विजीन विनिमय। और जब समजात गुणसूत्रों के बीच कई जगहों पर गुणसूत्र टूटे और पुनः जुड़ जाएं तो बोलेंगे बहुजीन विनिमय, ठीक है, बहुजीन विनिमय बोलेंगे, मल्टीपल Crossing over बोलेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा जो ये जीन विनिमय है वो कंप्लीट हुआ। अब हम लोग बात करेंगे जीन विनिमय का महत्व क्या है, ठीक है, क्या है इम्पोर्टेंस, सिग्निफिकेशन क्या है इसका, एडवांटेज क्या है इसका, ठीक है। अगर आपसे महत्व पूछता है तो महत्व में लिखिएगा, लाभ पूछता है तो लाभ में लिखिएगा, ठीक है। हाँ, जो भी पूछता है अब आप वही लिखेंगे जो मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ, ठीक है। Significance Significance of crossing over, ठीक है, significance of crossing over मतलब Crossing over का महत्व क्या है, ठीक है, Crossing over का महत्व क्या है। तो देखिए आपको बहुत सारे पॉइंट नहीं याद रखना है, ठीक है, तीन, दो से तीन पॉइंट याद रखना है, एग्जाम में काम हो जाएगा उतने से आपको, ठीक है। यहाँ पे नंबर वन में देखें, जीन विनिमय के कारण, जीन विनिमय के कारण, जीन विनिमय के कारण समजात गुणसूत्रों, समजात गुणसूत्रों के बीच जीनों की अदला बदली हो जाती है। क्या लिखा मैंने? मैंने लिखा जीन विनिमय के कारण समजात गुणसूत्रों के बीच जीनों, जीनों का अदला बदली, जीनों की अदला बदली हो जाती है, ठीक है। इसका मतलब क्या है? मतलब ये है कि एक समजात गुणसूत्र का जीन निकल के दूसरे समजात गुणसूत्र के ऊपर लग जाएगा और दूसरे समजात गुणसूत्र का जीन निकल के पहले वाले गुणसूत्र के ऊपर चिपक जाएगा, जुड़ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जीन की अदला बदली हो जाती है, ठीक है। ये एक महत्व है, ठीक है, ये एक महत्व है, ठीक है। इससे ये पता चलता है, इससे ये पता चलता है कि जो जीन है, जो जीन है वो एक रेखीय क्रम में लगे हुए थे, ठीक है। एक इस, अब सोचो क्या समझाना चाहता हूँ मैं, एक ये क्रोमोसोम है, एक ये क्रोमोसोम है, ठीक है। यहाँ पे है ए बी सी और यहाँ पे है ए बी सी, इस तरीके से जीन है, ठीक है। अब Crossing over हुआ तो क्या होगा, Crossing over हुआ तो क्या होगा, यहाँ पे जो ए बी सी था इधर आ जाएगा ए बी सी, कैपिटल वाला है यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे क्या था, यहाँ पे था ए बी, तो यहाँ पे आ गया ए बी सी, ठीक है। तो क्या देख रहे हैं, यहाँ का जीन यहाँ चला गया, यहाँ का जीन यहाँ चला गया, ठीक है। क्या हो रहा है, Crossing over हो रहा है, ठीक है। तो इससे क्या पता चलता है, इससे पता चलता है कि भाई जो जीन है वो गुणसूत्र पर एक रेखीय क्रम में लगे होते हैं, ठीक है। समझ में आ गया बात, ठीक है। तो इसे में लिखेंगे दूसरे नंबर पे जीन विनिमय, जीन विनिमय से पता चलता है, जीन विनिमय से पता चलता है कि गुणसूत्रों पर, गुणसूत्रों पर जीन रेखीय क्रम में, रेखीय क्रम में लगे होते हैं। समझ में आ गई बात। अगला टॉपिक देखते हैं, अगला पॉइंट देखते हैं। अगला पॉइंट क्या है? Crossing over के कारण, ठीक है, Crossing over या फिर जीन विनिमय के कारण, जीन विनिमय के कारण, जीन विनिमय के कारण लैंगिक जनन, लैंगिक जनन से उत्पन्न, से उत्पन्न संतानों में विभिन्नताएं, विभिन्नताएं उत्पन्न होती हैं, ठीक है। ये क्या कहा मैंने? मैंने कहा देखिए अब इसका क्या कनेक्शन है, हम सब जानते हैं, हम सब जानते हैं, क्या जानते हैं, पहले इस पॉइंट को पढ़ लें फिर उसके बाद समझते हैं। मैंने कहा जीन विनिमय के कारण लैंगिक जनन से उत्पन्न संतानों में विभिन्नताएं उत्पन्न होती हैं। हम सब जानते हैं कि लैंगिक जनन में युग्मकों की ज़रूरत होती है, ठीक है, हम सब जानते हैं लैंगिक जनन में युग्मकों की ज़रूरत होती है, और जब युग्मक बनते हैं तो वहाँ पर अर्धसूत्री विभाजन होता है, अर्धसूत्री विभाजन होता है तो फर्स्ट मियोसिस चलता है, फर्स्ट मियोसिस चलता है तो Crossing over होता है, Crossing over होता है तो जीन की अदला बदली होती है, जीन की अदला बदली होती है, और जब नया बच्चा आता है, फर्टिलाइजेशन होता है दो कोशिकाओं के मिलने से, तो वहाँ पे जो नया बेबी आता है उसमें जीन बदले हुए आते हैं, और तभी तो जो जीव उत्पन्न होता है उसमें थोड़ा-थोड़ा अंतर होता है, लक्षण में विभिन्नताएं होती हैं, ठीक है, विभिन्नताएं होती हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे हमने देखा। अब इसके बाद अगला और लास्ट पॉइंट देख लीजिए, जीन विनिमय से, जीन विनिमय से जीवों में नए लक्षण उत्पन्न होते हैं।
ओके, ये चीज़ समझ में आ गया। मैंने क्या क्या कहा एक बार फिर से फटाफट देख लेते हैं। जीन विनिमय का महत्व देखिए, लिखने के लिए एग्जाम में लिखने के लिए आएगा कि जीन विनिमय Crossing over क्या होता है, कहाँ होता है, कब होता है, इसका महत्व बताइए। तब आपको बताना होगा कि जीन विनिमय क्या होता है। इसके महत्व में आपको बताना है कि जीन विनिमय के कारण समजात गुणसूत्रों के बीच जीन की अदला बदली हो जाती है, ठीक है, जीन की अदला बदली हो जाती है, जीन की अदला बदली हो जाती है। फिर उसके बाद दूसरे पॉइंट में लिखा हुआ है जीन विनिमय से पता चलता है कि गुणसूत्र पर जो जीन है वो एक रेखीय क्रम में लगे हुए हैं। जीन विनिमय के कारण लैंगिक जनन से जो संतान उत्पन्न होगी, लैंगिक जनन से जो संतान उत्पन्न होगी, जीन विनिमय के कारण अपने जनकों से अलग दिखाई देगी, भिन्न होगी, ठीक है। जीन विनिमय के कारण जीवों में नए लक्षण उत्पन्न होते हैं। इस तरीके से जीन विनिमय आज आपका कंप्लीट हो चुका है, ठीक है, जीन विनिमय आपका कंप्लीट हो चुका है। अब हम लोग आगे बात करेंगे, अब हम लोग बात करेंगे मानव आनुवंशिकी की, ठीक है, ह्यूमन। तो अब हम लोग बात करेंगे मानव आनुवंशिकी की, ठीक है, Human Genetics, मानव, मानव आनुवंशिकी, Human Genetics, ओके, मानव आनुवंशिकी के बारे में बात करेंगे। अब मानव आनुवंशिकी में होता क्या है, देखिए आनुवंशिकी का मतलब समझते हैं ना। आनुवंशिकी का मतलब मैंने आपको पहले लेक्चर में ही बताया है कि आनुवंशिकी जो है वो क्या है। आनुवंशिकी एक जीव विज्ञान की शाखा है जिसमें विभिन्नताओं एवं उनकी वंशागति, ठीक है, एवं हाँ ठीक है, विभिन्नताओं एवं उनकी वंशागति का अध्ययन करते हैं, ठीक है। जीव विज्ञान की वह शाखा जिसमें जीवों में उत्पन्न, जिसमें जीवों में उत्पन्न विभिन्नताओं का, उनका तथा उनकी वंशागति का अध्ययन किया जाता है, तो उसे हम लोग आनुवंशिकी कहते हैं, जेनेटिक्स कहते हैं, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे मानव आनुवंशिकी। तो मानव आनुवंशिकी में क्या किया जाता है, मानव में वंशागत लक्षण, मानव में वंशागत होने वाले लक्षणों का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। मानव में वंशागत होने वाले लक्षणों का अध्ययन किया जाता है। तो लिखेंगे, लिखेंगे क्या लिखेंगे, जीव विज्ञान की वह शाखा, जीव विज्ञान की वह शाखा जिसमें, जीव विज्ञान की वह शाखा जिसमें जिसमें मानव के वंशागत लक्षणों का, मानव के वंशागत लक्षणों का अध्ययन किया जाता है, अध्ययन किया जाता है, अध्ययन किया जाता है, मानव आनुवंशिकी कहलाता है, मानव आनुवंशिकी कहलाती है, ठीक है। अब क्या क्या लिखा है एक बार फिर से फटाफट पढ़ लीजिए। मानव आनुवंशिकी जीव विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत मानव के वंशागत लक्षणों का अध्ययन किया जाता है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? उसे हम लोग मानव आनुवंशिकी Human Genetics कहते हैं। और मानव आनुवंशिकी की नींव, मानव आनुवंशिकी की नींव अठारह सौ तिरासी ईस्वी में फ्रांसिस गाल्टन नाम के वैज्ञानिक ने डाली थी, ठीक है। मानव आनुवंशिकी, आनुवंशिकी की नींव, मानव आनुवंशिकी की नींव अठारह सौ तिरासी ईस्वी में फ्रांसिस, फ्रांसिस गाल्टन, फ्रांसिस गाल्टन, ठीक है, अठारह सौ तिरासी ईस्वी में फ्रांसिस गाल्टन ने रखी, ठीक है। और इन्हें, और इन्हें फ्रांसिस गाल्टन को ही फादर ऑफ Human Genetics कहा जाता है, ठीक है। Father of, father of human genetics, ठीक है, मानव आनुवंशिकी का पिता भी इन्हें कहा जाता है, ठीक है, मानव आनुवंशिकी का पिता भी इन्हें कहा जाता है। अब इतनी बात समझ में आ गई होगी आपको। अब मानव आनुवंशिकी के बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं, ठीक है। कभी-कभी इसकी डेफिनेशन एग्जाम में पूछा जाता है कि मानव आनुवंशिकी क्या होता है, तो इसके बारे में आगे भी हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। इसकी डेफिनेशन हम लोग पढ़ चुके हैं। अब मानव आनुवंशिकी का अध्ययन करने से पहले हमें मानव के गुणसूत्र प्रारूप के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। मानव के गुणसूत्र प्रारूप के बारे में पता होना चाहिए, मतलब अब हम लोग पढ़ेंगे मानव का गुणसूत्र प्रारूप, ठीक है। मानव का गुणसूत्र प्रारूप, मानव का गुणसूत्र प्रारूप, कैरियोटाइप ऑफ ह्यूमन, ठीक है, कैरियोटाइप ऑफ ह्यूमन, या फिर हम कह सकते हैं Human karyotype, ठीक है, Human karyotype या फिर कैरियोटाइप ऑफ ह्यूमन, ठीक है। तो मानव का गुणसूत्र प्रारूप देखना है, ठीक है। तो फाइनली गुणसूत्र प्रारूप की डेफिनेशन अगर हम लोग देखें, अगर हम लोग गुणसूत्र प्रारूप की डेफिनेशन देखें तो एक जीव जाति में, ठीक है, किसी जाति के एक जीव में, ठीक है, किसी जाति के एक जीव में जितनी भी कोशिकाएं हैं, जितनी भी कोशिकाएं हैं, सभी कोशिकाओं में गुणसूत्र की विशेष संख्या होती है, निश्चित संख्या होती है और वो सब समुच्चय के रूप में रहते हैं। समुच्चय मतलब सेट के रूप में व्यवस्थित होते हैं, ठीक है। तो क्या लिखेंगे यहाँ पे, क्या लिखा गया है कि एक जीव जाति के विशेष, ठीक है, एक जीव जाति के सभी कोशिकाओं में गुणसूत्रों की संख्या समान होती है और विशेष संख्या समुच्चय के रूप में रहती, रहती है, सेट के रूप में रहती है, सॉरी। तो इस तरीके से गुणसूत्र समुच्चय हो गया, ठीक है। अब मानव में गुणसूत्र प्रारूप क्या है? मैंने कहा कि कोई भी जीव होगा उसकी कोशिकाओं में गुणसूत्रों की संख्या समान होगी, समुच्चय के रूप में होगी, ठीक है। तो मानव की कोशिका में, मानव की कायिक कोशिका में टोटल गुणसूत्र कितने होते हैं? छियालीस गुणसूत्र होते हैं, ये तो आप सभी लोग जानते हैं, ठीक है। छियालीस होते हैं जो तेईस जोड़ी में, जो तेईस जोड़ी में सेट रहते हैं, ठीक है, तेईस जोड़ी में सेट रहते हैं। अब तेईस जोड़ी में से बाईस जोड़ी, बाईस जोड़ी अर्थात चौवालीस, ठीक है, अर्थात चौवालीस जो गुणसूत्र हैं वो एक दूसरे से पूर्णतया समान होते हैं, एक दूसरे से, एक दूसरे से, एक दूसरे से पूर्ण समान होते हैं, समान होते हैं, ठीक है। इसलिए इन्हें, ये जो गुणसूत्र हैं, ये जो गुणसूत्र हैं कौन से, बाईस जोड़ी गुणसूत्र अर्थात चौवालीस, ये सब क्या है, एक दूसरे से पूर्णतया समान हैं। इन्हें हम लोग समजात गुणसूत्र, समजात गुणसूत्र कहते हैं, समजात गुणसूत्र कहते हैं। अब ये जो गुणसूत्र हैं ये लैंगिक रचनाओं का विकास नहीं करते या फिर लिंग से रिलेटेड लक्षणों का विकास नहीं करते हैं, इसलिए इन्हें, इसलिए इन्हें अलिंग गुणसूत्र, अलिंग गुणसूत्र, इंग्लिश में बोले तो एलोसोम, एलोसोम बोलते हैं इन्हें, ठीक है। और समजात गुणसूत्र को इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं होमो, Homologous chromosome, homologous chromosome बोलते हैं इन्हें, अलिंग गुणसूत्र भी बोलते हैं क्योंकि ये लिंग निर्धारण में कोई भाग नहीं लेते हैं, ठीक है। इसे हम लोग होमोलोगस क्रोमोसोम कहते हैं, इन्हें हम लोग होमोलोगस क्रोमोसोम कहते हैं। ओके, ये बात आपको समझ में आ गई है। इसे हम लोग ऑटोसोम भी कहते हैं, ठीक है, इसे हम लोग ऑटोसोम भी कहते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। सॉरी, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है। ये जो यहाँ पे लिखा हुआ है अलिंग गुणसूत्र, इन्हें हम लोग ऑटोसोम कहते हैं, इन्हें हम लोग, इन्हें हम लोग ऑटोसोम कहते हैं, ठीक है, ऑटोसोम कहते हैं। अब इसके बाद जो तेईसवीं जोड़ी है, तेईसवीं जोड़ी जो है अर्थात दो, ठीक है, इसमें दो ही तो आएंगे, तेईसवीं जोड़ी है तो, ठीक है। अब ये एक दूसरे से, एक दूसरे से पूर्ण समान नहीं होते, पूर्ण समान नहीं होते, एक छोटा तथा दूसरा बड़ा होता है, ठीक है, एक छोटा या दूसरा बड़ा होता है, तब हम इन्हें क्या कहते हैं, तब हम इन्हें क्या कहते हैं, तब हम इन्हें क्या कहते हैं, तब हम इन्हें समजात तो कह नहीं सकते क्योंकि एक समान नहीं है, तब हम इन्हें असमजात गुणसूत्र कहते हैं, असमजात गुणसूत्र कहते हैं। इंग्लिश में बोले तो, इंग्लिश में बोले तो हेट्रोलॉगस क्रोमोसोम कहते हैं, हेट्रो, हेट्रोलॉगस क्रोमोसोम, ठीक है, हेट्रोलॉगस क्रोमोसोम या फिर असमजात गुणसूत्र या फिर विषमजात गुणसूत्र कहते हैं इन्हें, ठीक है। तो इस तरीके से हमको पता चला, क्या पता चला कि तेईसवीं जोड़ी के गुणसूत्र एक दूसरे से पूर्णतया समान नहीं होंगे, एक छोटा हो सकता है दूसरा बड़ा हो सकता है, इन्हें हम लोग असमजात गुणसूत्र या फिर हेट्रोलॉगस क्रोमोसोम कहेंगे। अब ये जो क्रोमोसोम हैं ये दैहिक लक्षणों का विकास ना करके सिर्फ लैंगिक रचनाओं का विकास करते हैं, लैंगिक लक्षणों का विकास करते हैं, लिंग लक्षणों का विकास करते हैं, इसलिए इन्हें क्या करते हैं, लिंग लक्षणों का विकास करते हैं। इसके आधार पर इन गुणसूत्रों को हम लोग बोलते हैं लिंग गुणसूत्र, लिंग गुणसूत्र। और इंग्लिश की बात करें तो इन्हें हम लोग सेक्स क्रोमोसोम, सेक्स क्रोमोसोम या फिर इन्हें हम लोग एलोसोम, एलोसोम कहते हैं, ठीक है, इन्हें हम लोग एलोसोम कहते हैं। इस तरीके से, इस तरीके से हमको पता चला कि जो लिंग गुणसूत्र हैं उनकी संख्या दो होगी, एक छोटा हो सकता है, एक बड़ा हो सकता है। याद रखिएगा, स्त्रियों में लिंग गुणसूत्र, स्त्रियों में लिंग गुणसूत्र, स्त्रियों में लिंग गुणसूत्र दोनों समान होते हैं और इन्हें एक्स एक्स से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। स्त्रियों में जो लिंग गुणसूत्र हैं या फिर जो तेईसवीं जोड़ी के गुणसूत्र हैं, हम लिख देते हैं नाम यहाँ पे इसका, आ, लिंग गुणसूत्र, ठीक है, लिंग गुणसूत्र। यहाँ पे देखें तेईसवीं जोड़ी के जो लिंग गुणसूत्र हैं स्त्रियों में समान होते हैं, इन्हें एक्स एक्स से प्रदर्शित करते हैं। लेकिन जो पुरुष होते हैं, जो पुरुष होते हैं उनमें जो लिंग गुणसूत्र होते हैं वो एक दूसरे के पूर्णतया समान नहीं होते हैं। एक छोटा होता है जिसे वाई से प्रदर्शित करते हैं और एक बड़ा होता है जिसे एक्स से प्रदर्शित करते हैं। जो बड़ा लिंग गुणसूत्र है उसे एक्स से प्रदर्शित करेंगे और जो छोटा उसे वाई से प्रदर्शित करते हैं। इस तरीके से ये जो पूरा लिखा गया है ये है मानव गुणसूत्र प्ररूप, ठीक है। गुणसूत्र प्ररूप का मतलब क्या होता है? किसी जीव, किसी जाति के जीव, किसी जाति के जीव की कोशिकाओं में गुणसूत्रों की टोटल संख्या जो होगी वही उसका गुणसूत्र प्ररूप होता है। गुणसूत्र दो टाइप के होते हैं, एक अलिंग गुणसूत्र, एक लिंग गुणसूत्र। अलिंग गुणसूत्र दैहिक लक्षणों का विकास करते जिन्हें हम लोग ऑटोसोम या फिर समजात गुणसूत्र होमोलॉगस क्रोमोसोम कहते हैं। कुछ गुणसूत्र ऐसे होते हैं जो लिंग लक्षणों का विकास करते हैं, उन्हें हम लोग लिंग गुणसूत्र कहते हैं। यहाँ पे देखिए फटाफट, मानव गुणसूत्र प्ररूप, मानव Human karyotype. मानव की कोशिकाओं में टोटल नंबर ऑफ क्रोमोसोम छियालीस है। छियालीस जो है वो तेईस जोड़ी में सेट रहते हैं। बाईस जोड़ी के गुणसूत्र एक दूसरे से पूर्णतया समान होते हैं, इसलिए इन्हें समजात गुणसूत्र या फिर होमोलोगस क्रोमोसोम कहते हैं। ये दैहिक लक्षणों का विकास करते हैं, इसलिए इन्हें अलिंग गुणसूत्र या फिर ऑटोसोम कहते हैं। तेईसवीं जोड़ी के गुणसूत्र एक दूसरे से पूर्णतया समान नहीं होते हैं, एक छोटा दूसरा बड़ा हो सकता है, इसलिए इन्हें असमजात गुणसूत्र हेट्रोलॉगस क्रोमोसोम कहते हैं। ये गुणसूत्र लिंग लक्षणों का विकास करते हैं, इसलिए इन्हें लिंग गुणसूत्र कहते हैं, सेक्स क्रोमोसोम कहते हैं। इन्हें हम लोग एलोसोम भी कहते हैं। जो लिंग गुणसूत्र है स्त्रियों में दोनों एक समान हो सकते हैं, लेकिन पुरुष में एक छोटा जिसे वाई कहते हैं, दूसरा बड़ा जिसे एक्स कहते हैं। इस तरीके से Human karyotype भी आज समाप्त हो गया। आज के लिए इतना ही। आने वाले लेक्चर में हम लोग देखेंगे कि Twins क्या होते हैं, identical twins, fraternal twins, siamese twins क्या होते हैं, ये सब हम लोग आने वाले लेक्चर में देखेंगे। तो आज के लिए इतना ही, गुड बाय, फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में।